गर्मी का मौसम आते ही छुट्टियां अलसाई तो फैर और आम के मिठी यादे ताज़ा होने लगते हैं लेकिन बच्चों और ब्रदों के इस पसंदीदा फर में मौजुद संक्रा की मात्रा की कारण इसे बचन बढ़ने का कारण माना जाता है जिसके चरते आम के सौकिनों के मन में अक्षर यहर दुवीदा होती है कि क्या आम खाने से वास्ता में बजन बढ़ता है या नहीं नुट्रिस आनिस सोमयास तक्सी ने आम खाने की तरीकों और इसे खाने के दौरान याद रहे रखने वाले बाते बताई हैं जी हां आम एक संपूर आहा नहीं है लेकिन बिटामिक एक लोहों कॉपर और पोटेसियम जैसे विविन पोसक तत्वों की खान है आम उर्जा देने वाला बोजन है जो सरीर को परचुर मात्रा में संक्रा उपलब कराता है जिससे सरीर के उर्जा इस तरको बढ़ाने में सायता मिलती है और यह आपको दिन पर इसुर्थी वान रखता है यह विटामिन सी का बंडार है जो सरी की पती रोधत संता को बढ़ाता है और इसमें फाइबर भी परचुर मात्रा में पाया जाता है बहुत ज़्यादा आम खाना भी स्वास्ते के लिए हानिकारक साबित हो सकता है एक मद्यम आकार की आम में लगबख 150 कैलोरीज पाय जाती है आवसकता से अधिक कैलोरी ग्रंड करने से बचन बढ़ता है खाना खाने के बाद आम खाने से संपुर्ट कैलोरी की मात्रा बढ़ जाती है इसे बचने के लिए हम अपने सुपा और साम के नास्ते में आम ले सकते हैं